Good afternoon everyone. Hi Shubham, how are you? कैसे हैं आप? Welcome to safalta class. आज हम बात करेंगे economics से budget की। अब हमारा economics का काफिला बिल्कुल अब समाप्त होने की ओर, क्योंकि मैंने आपको सारे टॉपिक एक एक करके करवा दिए हैं जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आने वाले हैं, जिन जिन टॉपिकों से एग्जाम में वो मैंने टच किया है, कुछ और टॉपिक बचे हुए। हाय शुभम, कैसे हैं आप? कल की क्लास ज्वाइन नहीं करी आपने? Good good, thank you. चलिए आज budget की बात करेंगे, जानेंगे budget का इतिहास, ये budget आखिर शुरू कब हुआ, budget होता क्या है, भारतीय संविधान में budget किस आर्टिकल के तहत पेश किया जाता है, या budget शब्द है भी क्या भारतीय संविधान में, इन सभी चीजों की चर्चा करेंगे आज। जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा। हाय मनु, कल सभी बच्चे एब्सेंट हो गए थे एकाएक। तो budget, budget की बात करें तो इसका इतिहास बहुत लंबा। विश्व का पहला budget 1733 में, याद रखिएगा 1733 में आपको प्रोफेसर फिलिप ने ब्रिटेन में प्रस्तुत किया था। यानी कि दुनिया में सबसे पहले budget कहां पे प्रस्तुत किया गया आपको? सबसे पहले प्रस्तुत किया गया था ब्रिटेन में। आपको दुनिया का पहला budget ब्रिटेन में किसके द्वारा? आपको फिलिप, प्रोफेसर फिलिप के द्वारा। अगर भारत के संदर्भ में बात करें तो भारत का पहला budget 1860 में सर जेम्स विल्सन के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। किसके द्वारा? जेम्स विल्सन। इसके द्वारा आपको सबसे पहला budget भारत में प्रस्तुत किया गया। और स्वतंत्र भारत के पहले budget की बात करें तो ये 1947 में आर के षण्मुखम सेट्टी के द्वारा प्रस्तुत किया गया। जो अंतरिम सरकार थी, भारत की अंतरिम सरकार, उसके वो वित्त मंत्री थे, उस लिहाज से उन्होंने प्रस्तुत किया था। लेकिन अगर गणतंत्र भारत की बात करें, जब से संविधान लागू हुआ उसके बाद 1950 में जॉन मथाई ने आपको प्रस्तुत किया था सबसे पहला budget. तो ये चारों पॉइंट याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण आपके एग्जाम के लिए कि विश्व का पहला budget 1733 में प्रस्तुत हुआ, आपको भारत में सबसे पहले 1807 में, स्वतंत्र भारत में 1947, और जब भारत गणतंत्र हुआ, जब यहाँ संविधान लागू हुआ तो 1950 में। क्लियर है सबका?
चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में सबसे अधिक 10 बार budget मोरारजी देसाई ने प्रस्तुत किया, याद रखिएगा। सबसे अधिक बार budget प्रस्तुत करने का अभी तक रिकॉर्ड किनके पास है? मोरारजी देसाई के पास। आठ बार उन्होंने आम budget प्रस्तुत किया था और दो बार अंतरिम budget प्रस्तुत किया था। ठीक है, प्रधानमंत्री रहते हुए वित्त मंत्री के पद पर भी कौन-कौन रहे हैं? पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी। ये तीनों लोग प्रधानमंत्री के साथ साथ वित्त मंत्री की भी जिम्मेदारी इन्होंने संभाली है। भारतीय संविधान में budget शब्द का उल्लेख है ही नहीं। अभी अभी हमने बात की थी, क्या भारतीय संविधान में budget शब्द है? तो भारतीय संविधान में budget शब्द है ही नहीं, कहीं पे, कहीं पे budget नहीं लिखा हुआ है। आपको budget के बदले क्या लिखा हुआ है आपको? आर्टिकल 112 में, आर्टिकल 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण ये शब्द देखने को मिलता है हमें। क्या मिलता है देखने को? वार्षिक वित्तीय विवरण नामक शब्द आपको देखने को मिलेगा, इसका प्रयोग किया गया है। तो क्लियर, यानी कि भारत में budget शब्द का प्रयोग भारतीय संविधान में नहीं किया गया है। भारतीय संविधान में आपको प्रस्तुत क्या किया गया है? वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग किया गया है। कोई क्वेश्चन मनु एंड शुभम, कोई भी क्वेश्चन हो पूछ सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण आज का टॉपिक, बहुत ही महत्वपूर्ण यहां से क्वेश्चन। budget का निर्माण की बात करें कि budget का निर्माण कैसे होता है, तो सरकारी budget एक वित्तीय वर्ष की, जैसे हमारे यहाँ क्या है, एक अप्रैल से 31 मार्च की अवधि के दौरान आय तथा व्यय के अनुमानों को दिखाने वाला एक वार्षिक विवरण है। ये बताता है, वीडियो रुक रही है मन्नू, आपकी वीडियो रुक रही है, ओके। शुभम, क्या आपकी भी रुक रही है? एक बार शुभम आप देखेंगे कि क्या आपकी वीडियो रुक रही है। अगर दोनों की रुक रही होगी तब नो, तो मनु आपके एंड से प्रॉब्लम है, एक बार नहीं हो तो लॉग आउट होके लॉग इन करिए। तो अवधि के दौरान आय और व्यय, यानी कि पूरा जो हमारा वित्तीय वर्ष है, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है, क्या है फाइनेंशियल ईयर हमारा? एक अप्रैल से इकतीस मार्च, इस पीरियड के बीच में आपको एक अनुमान लगाया जाता है कितना इनकम आएगा और कहां कहां खर्च उसका किया जाएगा। इसी को आपको वार्षिक विवरण कहा जाता है, आर्थिक वार्षिक विवरण। भारत में एक फरवरी वह दिन है जब आपको वित्त मंत्री सरकार का वार्षिक budget प्रस्तुत किया करते हैं। आपको एक फरवरी को आपको इसका budget भारतीय, आपको भारत के वित्त मंत्री budget पेश करते हैं।
भारत में संविधान के आर्टिकल 112 के अनुसार केंद्रीय सरकार पूरे देश के लिए budget का निर्माण करती है, इसे केंद्र सरकार का budget कहते हैं। क्या कहते हैं? केंद्र सरकार का budget कहते हैं। साथ ही आर्टिकल 202 के तहत प्रत्येक राज्य सरकार की भी अपनी राज्य के लिए budget बनाती है, इसे राज्य सरकार का budget कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? राज्य सरकार का budget कहते हैं। तो याद रखिएगा, सेंट्रल budget आता है आर्टिकल 112 में और स्टेट budget किसमें आता है? आर्टिकल 202 में आपको होता है ये budget. भारत का वित्त मंत्री तथा वित्त सचिव budget को तैयार करते हैं। संसद द्वारा budget पास किए जाने तक सरकारी खर्चों को लेखानुदान के तहत प्राप्त किया जाता है। आपको अगर budget पारित नहीं हुआ है तब तक लेखा लेखा अनुदान मांग के द्वारा आपको budget को किया जाता है। इस प्रक्रिया का उल्लेख आर्टिकल 116 के अंतर्गत किया गया है। किसमें? आर्टिकल 116 में। आपके प्रश्न यही है, याद रखिएगा, आपके प्रश्न इन्हीं में से रहते हैं, किस आर्टिकल के तहत क्या होता है, ठीक है, पहले क्या हुआ, बाद में क्या हुआ, इन सब के बारे में आपको जानना आवश्यक है। रेल budget को आम budget से वर्ष 1924 में एक वर्ष कमेटी की सिफारिश के तहत अलग कर दिया गया था। पहले क्या था कि रेल budget और आम budget एक साथ प्रस्तुत किए जाते थे, लेकिन 1924 में एक वर्ष कमेटी की एक रिपोर्ट आई जिसमें आपको रेल budget को आपको अलग कर दिया गया, किससे? आम budget से। लेकिन अंतिम बार 2016 में ऐसा था जब आपको रेल budget और आम budget अलग-अलग प्रस्तुत किया गया था, लेकिन 1 फरवरी 2017 को फिर से आम budget के साथ ही इसको प्रस्तुत किया जाने लगा, यानी कि वापस आपको आम budget और रेल budget एक साथ आ गए। आपको क्लियर है कि 1924 में दोनों अलग-अलग हो गए थे, रेल budget अलग और आम budget अलग, लेकिन आपको 1 फरवरी 2017 से फिर से रेल budget और आम budget को एक साथ कर दिया गया था। कोई भी क्वेश्चन हो पूछ सकते हैं। मनु, अभी भी आपकी वीडियो रुक रही है या वीडियो क्लियर है आपकी? ओके, थैंक यू. अब बात करते हैं मनी बिल की। धन विधेयक क्या होता है? मनी बिल budget को संसद के में धन विधेयक के रूप में रखा जाता है, याद रखिएगा, मनी बिल के रूप में आपको रखा जाता है। और इसका वर्णन कहाँ है? संविधान के अनुच्छेद 110 में इसका उल्लेख किया जाता है। धन विधेयक को लोकसभा में इसे प्रस्तुत कर सकते हैं। आपको पता ही है धन विधेयक कितना आपको स्पेशल होता है।
budget वर्ड का मतलब, budget तो एक तो हमारे संविधान में है ही नहीं, budget का मतलब लेखा जोखा होता है प्रस्तुत करना, ठीक है। तो धन विधेयक मनी बिल इतना स्पेशल क्यों होता है आपको? क्योंकि मनी बिल एक तो सबसे पहले लोकसभा में ही रखा जाएगा आपको, राष्ट्रपति के अनुमति के बाद। budget हो चुका है 2022 का भाई, अभी हम मार्च में एंड कर रहे हैं, आज 29 मार्च है, 1 फरवरी 2022 को ही budget पेश किया जा चुका है। चलिए, तो आपको मैं क्या बताता था मनी बिल के बारे में कि मनी बिल आपको पहले राष्ट्रपति से अनुमति लेनी पड़ती है, उसके बाद लोकसभा में ही प्रस्तुत हो सकता है, जबकि साधारण विधेयक लोकसभा में, राज्यसभा में कहीं भी आपको प्रस्तुत कर किया जा सकता है। यह सिर्फ लोकसभा में होगा और जब लोकसभा इसे पारित करेगी करके राज्यसभा में भेजेगी तो राज्यसभा को भी चौदह दिन के अंदर इसे पारित करना पड़ेगा। अगर चौदह दिन के अंदर पारित नहीं हुआ राज्यसभा में तो इसे स्वतः पारित समझा जाता है, ठीक है, क्योंकि मनी बिल को राज्यसभा नहीं रोक सकती है। क्लियर है सबका? चलिए, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा का अध्यक्ष, लोकसभा का सभापति यानी लोकसभा का अध्यक्ष ही निर्णय करता है। आपको लोकसभा का अध्यक्ष बताएगा कि कोई भी आपको धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय पूरी तरह से उनके हाथों में होता है, उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। राज्य स्तर पे आपको राज्यपाल की पूर्व अनुमति के बाद विधानसभा में रखा जाता है इस विधेयक को, और वहां पे विधानसभा अध्यक्ष तय करेगा कि कोई भी विधेयक धन विधेयक है या धन विधेयक नहीं है। आप पूछ सकते हैं कोई भी क्वेश्चन धन विधेयक से रिलेटेड? नो। चलिए आगे बढ़ते हैं। संचित निधि, कंसोलिडेटेड फंड से धन को निकालना, जमा करना, उधार लेना या देना हो, नए करों को लगाना हो या पुराने करों को हटाना हो, ये संबंधित सभी मामले धन विधेयक के अंतर्गत आते हैं। यानी कि पैसों से जुड़े ये सभी के सभी मामले आपको कहा जाते हैं, आपको ये धन विधेयक के अंतर्गत आते हैं। Types of budget, अब budget के टाइप्स की बात करेंगे कि budget कितने टाइप्स के होते हैं, इसके बारे में बात करें हम अगर, तो पहला है निष्पादन budget यानी कि परफॉर्मेंस budget. चालू वित्तीय वर्ष के परिणामों के आधार मानकर अगले वर्ष का budget तैयार करना निष्पादन budget कहलाता है। यानी कि जो साल चल रहा है उसको आधार मान के नेक्स्ट ईयर का budget प्लान करना आपको निष्पादन budget यानी कि परफॉर्मेंस budget है। इस budget प्रक्रिया को सबसे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा अपनाया गया था और भारत में इसे उपलब्ध उपलब्धि या कार्यपूर्ति budget के नाम से भी जाना जाता है इसे, ठीक है।
प्रधानमंत्री राहत कोष एक अलग मामला है बेटा। शून्य budget, जीरो budget सिस्टम की बात करें कि शून्य budget क्या होता है, तो शून्य budget में क्या होता है, जो पुराने वर्ष का जो व्यय होता है उस पर विचार नहीं किया जाता है और ना ही उसमें कुछ सुधार होता है। नए सिरे से आपको budget बनाया जाता है, एक नया बिल्कुल नई फाइल से budget बनाना शुरू होता है। इसे सनसेट budget के नाम से भी जानते हैं। क्या कहते हैं इसे? सनसेट budget, यानी कि पिछला जो दिन खत्म हो गया वो दिन खत्म हो गया, ठीक है, वो वहीं पे खत्म। अब वर्तमान समय में भारत के लगभग सभी राज्यों में इसी प्रणाली का budget प्रस्तुत किया जाता है, यानी कि भारत के राज्य ऐसे ही budget बनाते हैं कि एक साल का budget बनाया, ठीक है, उस साल में अब क्या घाटा हुआ क्या मुनाफा हुआ, अब उसको भूल के अगले साल फिर जीरो से budget बनाते हैं, ठीक है, इसको हम जीरो budget कहते हैं आपको, ठीक है। निष्पादन मतलब उसको संपन्न करना, ठीक है, उसको समाप्त करना, वो काम को करना, पूरा करना, ठीक है, निष्पादन। अगला budget है आउटकम बेस्ड budget. इस प्रक्रिया में देश के हर तिमाही में, हर तीन महीने पे आपको तिमाही में चालू वित्तीय वर्ष की समीक्षा कर, की जाती है और प्रत्येक मंत्रालयों और विभागों को पिछले वित्तीय वर्ष में कितनी धनराशि आवंटित हुई थी और उसका उपयोग कैसे हुआ उसके आधार पर budget तैयार किया जाता है। यानी कि इस वाले में आपको रिपोर्ट लिया जाता है। भारत में अभी केंद्र सरकार इसी का पालन करती है कि किस मंत्रालय को कितना पैसा अलाउट किया था, वो मंत्रालय ने कितना खर्च किया, क्या उसने पूरा पैसा खर्च किया, उसे और जरूरत थी तो उसका budget बढ़ेगा। अगर कोई मंत्रालय पूरा पैसा खर्च करने में सक्षम नहीं है, इसका मतलब वहां काम नहीं था, तो हो सकता है उसका budget घट जाए। इस तरीके से आपको budget इसका बनाया जाता है। और भारत में इसकी पहली बार प्रयोग इसका 2005 में किया गया था। 2005 में पहली बार आपको इस प्रकार का budget बना था जिसे आउटकम बेस्ड budget कहा जाता है। परिणामों उन्मुखी, यानी कि पिछले साल क्या रहे रिजल्ट, उस रिजल्ट के बेसिस पर फ्यूचर का budget बनाना आपको आउटकम बेस्ड budget कहलाता है। फटाफट पूछ सकते हैं यहां तक आप क्वेश्चन। अगला budget है आपको लैंगिक budget, यानी कि जेंडर budget. ये थोड़ा सा अलग, महिलाओं के विकास एवं शिशु कल्याण से संबंधित योजनाओं और कार्यक्रमों के लिए प्रतिवर्ष एक निर्धारित राशि सुनिश्चित की जाती है तथा इसका पूरा उल्लेख लैंगिक budget में किया जाता है। इसे हम जेंडर budget के नाम से जानते हैं। अब बात करें अगर हम संतुलित budget की, बैलेंस budget, ये क्या होता है? ऐसा budget जिसमें आपको सार्वजनिक व्यय तथा कुल राजस्व प्राप्तियां बराबर हो, संतुलित budget कहलाएगी। क्या कहलाएगी ये? ये एक संतुलित budget आपको कहलाएगा।
अधिशेष budget की बात करें, इसे सरप्लस budget कहते हैं। इस प्रकार के budget में जो कुल राजस्व प्राप्तियां होगी वो सकल सार्वजनिक व्यय की तुलना में अधिक होती है, यानी कि आमदनी ज्यादा होगा और खर्चा कम होगा, ये सरप्लस budget है। और यहाँ पे पीछे क्या था आपको संतुलित में, संतुलित बैलेंस budget, जहाँ पे खर्चा और आमदनी दोनों बराबर, ऐसा बहुत रेयर ही होगा, ऐसा होता नहीं, या तो कम होगा या तो ज्यादा। आमतौर पे अर्थव्यवस्था में मांग की कमी करने और आर्थिक क्रियाओं के स्तर को घटाने के उद्देश्य से यह budget पेश किया जाता है। कुल प्राप्ति ज्यादा होता है, कुल व्यय इसमें कम होता है। आपको घाटे का budget, डेफिसिट budget, इसे क्या कहते हैं? इसमें क्या होता है आपको खर्च ज्यादा हो रहा है, इनकम कम हो रही है, ठीक है, इनकम कम और खर्च बहुत ज्यादा, <coughs> सॉरी, इसे हम क्या कहेंगे, घाटे का budget. यदि किसी अवधि में व्यय या रेवेन्यू से अधिक हो तो इस घाटे का वित्त व्यवस्था कहते हैं। कुल प्राप्ति कम और कुल व्यय अधिक, नॉर्मली हर विकासशील देश में ऐसा ही चलता है, ठीक है। मैंने अभी मनु बस यही बताया आपको, पीछे budget के सारे प्रकार बताए, एक बार और देख लो budget के प्रकार। पहला है परफॉर्मेंस budget, इसमें आपको पिछले साल के परफॉर्मेंस, चल, चालू वित्तीय वर्ष के परफॉर्मेंस के अनुसार आपको नेक्स्ट ईयर का budget तैयार किया जाता है। ये है जीरो budget, इसमें आपको पिछले साल जो चालू वित्तीय वर्ष है उसमें क्या हुआ उसको भूल के नए स्तर पे बनाया जाता है, जो आपको कहाँ पे है, ये इंडिया में, इंडिया के सभी राज्यों में ये ऐसा ही चलता है, या अमेरिका से आया ये भी। आउटकम budget ये आपको 2005 से अपनाया गया है भारत में, भारत सरकार ने अपनाया है। इसमें क्या होता है आपको कि पिछले साल जो पैसे आवंटित किए गए थे budget में अलग-अलग मंत्रालयों की, उसका तिमाही समीक्षा की जाती है, कितना कितना खर्च हुआ, कहाँ खर्च हुआ, किसको और चाहिए नहीं चाहिए, उसके आधार पे आपको नेक्स्ट ईयर का budget तैयार किया जाता है। अगर लैंगिक budget की बात करें, जेंडर budget, तो ये महिलाओं और बाल विकास के लिए अलग से जो फंड अलॉट किए जाते हैं लैंगिक budget में आते हैं। संतुलित budget की बात करें, ऐसा budget जिसमें आपको जो टोटल इनकम और खर्चा दोनों बराबर हो, यानी कि राजस्व प्राप्तियां और खर्च दोनों बराबर हो जाए। और ये अधिशेष budget क्या होता है, यहाँ पे क्या है, खर्च कम होता है और आमदनी ज्यादा होता है, ये विकसित देशों में ऐसा होता है आपको। और ये घाटे का budget, इसमें कुल प्राप्तियां आपको कम है, खर्चा ज्यादा है, जो एक विकासशील देश में ऐसा ही होता है। तो क्लियर है सबका? कोई क्वेश्चन यहाँ तक पूछ सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो आपका।
शुभम, कोई क्वेश्चन आपका? मनु? भारत में आपको राज्यों में शून्य budget पेश किया जाता है, केंद्र सरकार आपको आउटकम budget पेश करती है, ये परफॉर्म आउटकम budget. और आपका भारत का budget हमेशा क्या है आपको, जो घाटे का budget होता है, क्योंकि हम एक विकासशील देश है तो हमारे यहाँ खर्च ज्यादा है और आमदनी कम होता है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। Objective of government budget, government budget का ऑब्जेक्टिव क्या है, आखिर budget बनाया ही क्यों जाता है, budget बनाने की आवश्यकता क्यों पड़ती है, अगर उसकी बात करें तो सबसे पहले संसाधनों का पुनः वितरण। आपको जो देश में स्थित जो संसाधन है, जो रिसोर्सेस हैं, उसका वितरण करना कि कहाँ पे कितना जाएगा, एजुकेशन पे कितना खर्च करना है, आपको इंडस्ट्री पे कितना करना है, एग्रीकल्चर पे कितना करना है, फार्मर्स पे, बच्चों पे, महिलाओं पे, इन सब की बात होती है। डिफेंस सेक्टर में कितना जाएगा, ये सब आपको किससे निर्धारित होगा, एक budget से ही आपको। आय तथा संपत्ति की असमानताओं को कम करना, ठीक है, अगर गरीब वर्ग है, आपको जो पिछड़े वर्ग है समाज में, उसको अलग से आर्थिक सहायता देना, उनके लिए अलग अलग एक्टिविटी करना, जिससे कि समानता स्थापित हो सोसाइटी में, इनके बीच का गैप कम हो। जीडीपी की समृद्धि, आपको ज्यादा से ज्यादा देश की जीडीपी की उन्नति बढ़ाना, आर्थिक स्थिरता लाना, रोजगार के अवसर क्रिएट करना और सार्वजनिक उद्यमों का प्रबंधन करना, ये सब के सब आपको एक budget के ऑब्जेक्टिव होते हैं। budget इसलिए बनाया जाता है। आप घर का ही सोचो, आप अपने घर का ही एग्जाम्पल लो, घर में budget कहते हैं ना, budget खराब हो गया है, ठीक है, अगर घर में बिना सोचे समझे हम खर्च कर रहे हैं, हमारा मतलब जहां मर्जी वहां पैसा खर्च कर दे रहे हैं, जितना मर्जी उतना कर दे रहे हैं, पता चला कि महीने के लास्ट से पहले पैसा खत्म, ठीक है, तो ऐसा नहीं होता ना, आदमी सोच समझ के करता है, पहले से अपनी budget निर्धारित रखता है कि हाँ भाई राशन इतने का आएगा, किराया जाना है या ट्रांसपोर्टेशन जाना है, दवाई आनी है, क्या होना है, एजुकेशन पे कितना खर्च होना है, सब कुछ सोच के रखता है आदमी, अपने budget में चलता है, budget के हिसाब से होता है। कहते हैं ना मेरे budget में नहीं आ रहा तो मैं ये नहीं लूंगा, मेरे budget में ये नहीं हो रहा तो ये मैं नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, सार्वजनिक वस्तुओं की बात कर लें एक बार कि क्या होता है पब्लिक गुड्स। वह वस्तुएं जिन्हें बाजार तंत्र के द्वारा उपलब्ध नहीं कराया जा सकता है तथा इन वस्तुओं तथा सेवाओं के सरकार उपलब्ध कराती है, इसे सार्वजनिक वस्तु कहते हैं। ये आगे चल के भी आपको पता चलेगा ये क्यों ये टर्म्स लाया गया। सार्वजनिक वस्तुएं ऐसी वस्तुएं जो आप कितने भी पैसे वाले हो आप नहीं कर सकते हो, वो गवर्नमेंट ही देगी। अब रोड आप थोड़ी बना लोगे, कोई टाटा है, बिरला, अंबानी और पूरा अपना जहां जहां चलेगा वहां रोड नहीं बना सकता ना, ठीक है। बिजली आप खुद ही अपनी कंपनी थोड़ी लगा लोगे आप, ठीक है। तो ये सब सार्वजनिक वस्तुओं की श्रेणी में आती है जिसे सरकार की जिम्मेवारी है उपलब्ध कराना। जैसे राष्ट्रीय सुरक्षा हो, सड़कें हो, सरकारी प्रशासन हो, जो पुलिस व्यवस्था हो गई, आपकी सुरक्षा हो गई, ये सब कौन प्रदान करेगा, या विदेशी मामले, सब के सब आपको सार्वजनिक मामले हो गए आपको। और निजी वस्तुएं वो वस्तुएं जो हम निजी तौर पे आपस में लेन देन करके खरीदते हैं, बेचते हैं, आपस में मैनेज करते हैं, ठीक है। वे वस्तुएं जो आपको बाजार तंत्र में उपलब्ध है, उपभोक्ता और उत्पादक के बीच लेन देन इसमें होता है डायरेक्ट, और ये बाजार तंत्र में उपलब्ध है। ये सभी निजी वस्तुएं कहलाएगी। कोई भी खाने पीने की चीज, कपड़े, किताब, कॉपी, ड्रेस, जो भी जितने भी सामान है, सब ये निजी वस्तु में आ जाएंगे। तो आप समझ गए, सार्वजनिक वस्तु जो हम नहीं खरीद सकते सरकार उपलब्ध कराती है, भले हम वहां से लेते हैं, लेकिन ये गवर्नमेंट का काम है करना। और जो हम पर्सनली डायरेक्ट जाके कहीं से भी खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं, ये सब निजी वस्तुएं कहलाती है आपको। अब ये सबसे महत्वपूर्ण पार्ट budget का, ये सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है, इसको अच्छे से समझना है क्योंकि प्रश्न यहीं से रहेंगे। और अगर आपको budget को जानना है, budget को समझना है, तो याद रखिए कि ये पॉइंट सारे के सारे एक एक करके जब मैं बताऊंगा तो सारे पॉइंट्स आपके क्लियर होने चाहिए। एक भी पॉइंट्स अगर इसमें क्लियर नहीं है तो वहीं पे रोक के आप मुझसे पूछ सकते हैं कि ये पॉइंट्स मुझे नहीं पता, क्योंकि ये जब आपके सारे के सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, तभी आपको ये पूरा सरकारी budget का जो तंत्र है, कैसे ये पूरा सरकारी budget बनता है, क्या होता है, इन सब के बारे में आपको पता चलेगा। तो सरकारी budget की बात करूं तो दो प्रकार के budget, राजस्व budget और पूंजीगत budget अभी हम देखने वाले हैं, ठीक है। राजस्व budget में क्या आता है, राजस्व प्राप्तियां और राजस्व व्यय, यानी कि कितना आया और कितना गया। राजस्व प्राप्ति दो तरीके से होता है, कर राजस्व से और गैर कर राजस्व। एक तो टैक्स लगा के राजस्व प्राप्ति होती है, एक बिना टैक्स लगाए। व्यय कैसे होता है, दो होते हैं, एक योजनागत व्यय होता है, एक गैर योजनागत व्यय होता है। इसके बारे में भी देखने वाले हैं अभी। और पूंजीगत budget की बात करें तो इसमें पूंजीगत प्राप्तियां और पूंजीगत व्यय होती है, और इसका व्यय भी योजनागत और गैर योजनागत होती है। तो कुल मिला के दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, ये जो दस पॉइंट है आपके, ठीक है, इसको हम एक एक करके अभी क्लियर करने वाले हैं। जब आपका ये पूरे दसों पॉइंट क्लियर हो जाए तो समझ लीजिए आपका budget का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो अब क्लियर हो चुका है, ठीक है।
कोई क्वेश्चन है किसी का? हाय पूजा, कभी कभी पूजा आते हैं हमारी क्लास में, आप रेगुलर क्यों नहीं अटेंड करते बच्चों? कोई नहीं, अगर आप रेगुलर अटेंड नहीं कर रहे हैं तो याद रखें जितने भी रिकॉर्डेड वीडियो है उसे जरूर देखें, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन है आप मुझसे पूछ सकते हैं। लास्ट अब इस वीक का आपका क्लास बचा है, क्योंकि इस वीक में आपके सारे लगभग में टॉपिक हम क्लियर कराने वाले हैं, क्योंकि आपके सारे टॉपिक हो चुके हैं, कुछ ही बचे हैं। budget के बाद तो बस सरकारी योजनाएं महत्वपूर्ण क्वेश्चन बचे हुए हैं, तो फटाफट आप कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, क्योंकि दो तीन चार क्वेश्चन RRB Group D में आएंगे तो काफी महत्वपूर्ण रहेंगे वहां पे आप। तो सबसे पहले बात करते हैं राजस्व budget की। रेवेन्यू budget क्या होता है, राजस्व budget किसे कहते हैं? तो इसका संबंध budget के राजस्व है। राजस्व budget प्रदर्शित करता है कि सरकार को कितनी राजस्व की प्राप्ति हुई, वह इन प्राप्तियों से कितना क्रय किया जा सकता है, इसे राजस्व budget आपको कहते हैं। इसको दो भागों में बांटते हैं, ठीक है। यानी कि राजस्व budget में होता है कि रेवेन्यू कितना आया, ठीक है, रेवेन्यू कितना आया हमारे पास और हमें कहाँ कहाँ हमने उसे खर्चा करना है, करना उसे आपको राजस्व budget. तो राजस्व प्राप्तियों की बात करें, रेवेन्यू रिसिप्ट के, तो ऐसी प्राप्तियां जो ना तो कोई देयता उत्पन्न करती है और ना ही सरकार की परिसंपत्ति में कमी आती है। तो इसे समझना बहुत आवश्यक है, ये सबसे क्रूशियल पॉइंट है, ठीक है। देखो घर में पैसा कैसे आता है, एक घर में एक घर एक्स है, एक्स में पैसा कैसे आ सकता है? पहला तरीका ए है कि आपकी इनकम हो, आपका सैलरी आ रहा है मान लो। दूसरा तरीका बी है आप लोन ले रहे हो। तीसरा तरीका सी है आप क्या कर रहे हो कि अपनी प्रॉपर्टी बेच रहे हो, जमीन बेच दी, गाड़ी बेच दी, ठीक है, प्रॉपर्टी बेच रहे हो। तो यही तीन तरीके से आएगा ना आपके घर में पैसा। एक तो कमा के ला रहे हो आप, दूसरा आप लोन ले रहे हो, तीसरा आप अपनी प्रॉपर्टी बेच रहे हो। ये तीन ही तरीके हैं ना पैसा के भाई। क्लियर है सबका? सहमत है आप हमसे? अब यहीं पे देखिए आपके सारे क्वेश्चन के जवाब हैं। जब आपको सिर्फ इनकम हो रहा हो, ठीक है, यानी कि ये दोनों पार्ट शामिल नहीं हो इनकम के, ना आप लोन ले रहे हैं, लोन लेना मतलब नया देयता उत्पन्न करना कि अब आपको किसी को देना पड़ेगा, ठीक है, आपको अपना कर्जदार किसी को, आप, आप किसी के कर्जदार हो गए, आप किसी को महाजन बना लिए, ठीक है। और सी वाला ऑप्शन है कि अपनी परिसंपत्ति में आप कमी कर लिए, यानी कि आपकी जो एसेट है आपने एसेट को बेच दिया, यहाँ पे आपने लाइबिलिटीज बढ़ा ली और एसेट को बेच दिया। दो तरीका थे, ये दोनों काम नहीं करना है, ना ही लाइबिलिटीज बढ़नी चाहिए और ना ही हमारा कोई एसेट कम होना चाहिए। और ये दोनों को छोड़ के जब हमारे पास पैसा आता है इनकम, तो उसे हम क्या कहते हैं आपको राजस्व प्राप्तियां, रेवेन्यू रिस्पेक्ट कहते हैं, आपको रिसिप्ट कहते हैं, याद रखिएगा इसको।
कर राजस्व दो तर, दो टाइप से प्राप्त होगा ये रेवेन्यू, मैंने बताया था आपको रेवेन्यू दो टाइप से मिलेगा। क्या टाइप होगा आपको? एक तो होगा टैक्स रेवेन्यू, कर राजस्व। तो राजस्व को परिवारों और फर्मों या संस्थागत इकाइयों द्वारा दिया जाने वाला भुगतान राजस्व कहलाता है। और करों को भी वर्गीकृत किया जाता है आपको, एक तो टैक्स से आया, टैक्स को वर्गीकृत करेंगे, ठीक है। उसके बाद गैर राजस्व की बात करें तो ये आपको कैसे आएगा? एक तो टैक्स लगा के आया, अभी ब्याज का भुगतान हो गया, शुल्क हो गया, जुर्माना लगाया, कहीं से गिफ्ट मिला, कहीं से अनुदान मिल गया, किसी की प्रॉपर्टी जब्त की, सरकारी उद्यमों से जो आय आ रही है सरकारी कंपनियों से, ये सब के सब आपको गैर कर राजस्व है। टैक्स जो निश्चित लगा दिए गए वहां से आएगा इनकम टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, बिक्री कर, ठीक है, मतलब डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों टैक्स की बात उस टैक्स में हो रही है, और ये बिना टैक्स लगाए जो इनकम हो रही है, इस तरह से हमारा रेवेन्यू क्रिएट होगा, ठीक है, इसे हम राजस्व प्राप्तियां कहेंगे। ठीक है भाई, कोई भी क्वेश्चन हो फटाफट पूछिए, राजस्व प्राप्तियां समझ में आया ही नहीं आया आपको? पूजा, शुभम एंड मनु, राजस्व प्राप्तियां आप समझ गए कि रेवेन्यू कैसे आया, एक टैक्स लगा के, एक नॉन टैक्स। चलिए भाई, मैंने ये बताया राजस्व प्राप्तियां ऐसी प्राप्ति है आपको, पहले तो ये प्राप्ति या तो टैक्स लगा के होगा या तो गैर टैक्स में, और ऐसी प्राप्ति जो आपके लिए लाइबिलिटीज उत्पन्न नहीं करे। हमारे पास जेब में पैसा कैसे आएगा? या तो मैं खुद कमाऊं, या तो मैं पड़ोसी से उधार ले लूं, या तो मैं अपना कोई अपना बाइक बेच देता हूं। आज तीन तरीके हैं ना पैसा लाने के, तो ना मैं अपनी बाइक बेचूं, ना मैं उधार लूं, सिर्फ कमा के लाऊं, तो वो रेवेन्यू है हमारा। ठीक है, समझ गए ना आप? तो इसको हम रेवेन्यू कहते हैं, क्योंकि क्या होता है जब आप उधार लेते हो तो लाइबिलिटीज बढ़ती है, आपकी देयता उत्पन्न होती है। जब आप एसेट बेचते हो, एसेट से पैसा बेच के लाते हो तो आपके एसेट कम होते हैं, ठीक है, यानी कि वो आपको निगेटिव इंपैक्ट करता है। इसीलिए जो ऐसे पैसे जो हम डायरेक्ट कमा रहे हैं उसे हम क्या कहेंगे? रेवेन्यू कहेंगे। रेवेन्यू आता है हमारे पास अब दो तरीके से, टैक्स, एक नॉन टैक्स। अब राजस्व व्यय की बात करें कि खर्चा क्या होता है। राजस्व व्यय केंद्र सरकार का भौतिक या वित्तीय परिसंपत्तियों के सृजन के अतिरिक्त अन्य उद्देश्य से किया गया व्यय है, ठीक है। ये अलग-अलग तरीके से आपको व्यय करती है सरकार, ठीक है। इसमें आपको अलग-अलग सेवाओं में खर्च, इसका इसका सरकारी विभागों के समान कार्य, सैलरी देना, विविध सेवाएं, सरकार द्वारा ऋण जो लिया है उसको चुकाना, या सरकार या अन्य दलों को प्रदत्त अनुदान, मतलब अलग-अलग टाइप का इसमें आपको नॉर्मल जो खर्चा होता है, नॉर्मल खर्च, सैलरी दे दिया, किसी को पैसा पेमेंट किया, ब्याज का पैसा लौटा दिया, इस सब राजस्व व्यय के अंतर्गत आपको आता है।
पूंजीगत budget की आप बात करते हैं, वो राजस्व budget था। अब पूंजीगत budget की अगर बात करें तो इसका संबंध पूंजीगत पहलू के साथ होता है, यानी कि पूंजीगत budget सरकार की उन संपत्तियों, एसेट और लायबिलिटियों का लेखा होता है जो पूंजी में परिवर्तन में प्रभावित होती है। यानी कि पूंजीगत budget में या तो सरकार ने एसेट बेच के पैसा जमा किया है या तो लोन लिया है। तो लोन और एसेट बेचने से जो प्राप्त होता है वो पूंजीगत प्राप्तियां हैं, पूंजीगत budget. तो पूंजीगत प्राप्तियां कैसे होगी भाई? ऐसे ही जब आप क्या करोगे, जब गवर्नमेंट आपको लोन लेगी किसी से, ठीक है, या गवर्नमेंट अपने एसेट को बेच देगी, या तो हम लोन लेंगे या एसेट बेच देंगे, ये क्या कहलाएगी? पूंजीगत प्राप्तियां कहलाएगी। क्लियर है भाई पूंजीगत प्राप्ति? क्योंकि राजस्व प्राप्ति में हम कमा के लाते थे, लेकिन पूंजीगत प्राप्ति में हम क्या कर रहे हैं, कमा नहीं रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं कि लोन ले रहे हैं या तो अपनी प्रॉपर्टी को बेच दे रहे हैं। फटाफट बताइए, पूंजीगत प्राप्ति मीन्स या तो हम लोन लेंगे या तो हम क्या करेंगे, प्रॉपर्टी को बेच देंगे, ये पूंजीगत प्राप्ति होगी। तो पूंजीगत व्यय की बात करें, ये सरकार का वो व्यय है जिसके परिणाम स्वरूप आपको भौतिक वित्तीय परिसंपत्तियों का आपको सृजन या दायित्वों में कमी होती है आपको इसमें, ठीक है, जैसे पुल बनाना, रोड बनाना, ठीक है, ये सब आपको इसके अंतर्गत आता है। पूंजीगत व्यय के अंतर्गत भूमि अधिग्रहण, या तो जमीन खरीद सकती है, ठीक है, जिसमें आपको हॉस्पिटल बनाना हो, स्कूल बनाना हो, रोड बनाना हो, मेट्रो बनाना हो, ठीक है, भवन का निर्माण करेगी, मशीनें खरीदेगी, उपकरण, शेयर में निवेश करेगी, केंद्र सरकार के द्वारा राज्य और सरकारों और संघ शासित प्रदेशों को आपको पैसे देना, ठीक है, सार्वजनिक उपक्रमों तथा अन्य पक्षों को प्रदान किए गए ऋण, ये सब आपको, इन सबको अगर लोन दे रही है, मान लो केंद्र सरकार लोन दे रही है, लोन बांट रही है, किसी भी कंपनी को लोन दे दिया, राज्य सरकार को दे दिया, तो वो उसकी पूंजीगत व्यय है, यानी कि वापस आएगा, ठीक है। एक तरह से आप बस यही समझना कि राजस्व व्यय में क्या होता है कि कुछ वापस नहीं आता है, सैलरी दे दिया, दे दिया किसी को, ठीक है, लेकिन जो पूंजीगत व्यय होता है यहां पर आपको वापस आने की उम्मीद होती है चीजों की। रोड बनी है, रेवेन्यू आएगा, टैक्सेस आएंगे, रेल चल रही है वहां से रेवेन्यू आएगा, ठीक है, भवन बना है वहां से रेवेन्यू आएगा, यानी कि ये पूंजीगत जो होता है वहां से आता है। लेकिन उल्टा होता है, वहीं पे राजस्व प्राप्तियां अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि वहां पे आपकी इनकम है यहाँ, लेकिन पूंजीगत प्राप्ति का मतलब क्या हुआ, या तो हमने लोन लिया था या तो हमने एसेट को बेच दिया था, ठीक है, और यही दोनों के बीच के अंतर पूंजीगत budget के रूप में हम दर्शाएंगे इसे। तो यहां तक कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए फटाफट, फिर हम आगे जाएंगे। मनु, पूजा, शुभम, कोई भी क्वेश्चन?
नो। चलिए अब बात करते हैं योजनागत व्यय की। क्या होता है योजनागत व्यय का संबंध केंद्रीय योजनाओं और राज्य तथा संघ शासित प्रदेश की योजनाओं के लिए केंद्रीय सहायता से होता है। ठीक है, यानी कि जितनी भी आपको योजनाएं चल रही होती है, ठीक है, या राज्य में या केंद्र शासित प्रदेश में केंद्र की जो केंद्रीय सहायता जा रही है योजनागत व्यय में आएगी। गैर योजनागत व्यय का मतलब होता है ये आपको राजस्व व्यय का अपेक्षा की सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। इसमें सरकार द्वारा आपको सभी आर्थिक और सामाजिक सेवाओं पे आपको व्यापक व्यय के शामिल होते हैं। आपको जो भी डिफेंस पे खर्चा करना हो, एजुकेशन पे खर्चा करना हो, ये सारे के सारे खर्च यहाँ पर होता है। ठीक है, पूजा क्या नो बताया मुझे समझ में नहीं आया, बताइए। और ये था budget का आधा ही भाग। ठीक है, आज मैंने आपको क्वेश्चन इसलिए नहीं लाया हूं कि काफी आज ज्यादा था इसमें कंटेंट, और कल तो बच्चे नहीं आए थे आप लोग। ठीक है, तो काफी ज्यादा कंटेंट इसमें है, तो एक ही दिन में budget को समझाना बहुत मुश्किल है। कल हम बजटीय घाटे की बात करेंगे कि budget में घाटा कैसे लगता है आपको, बजटीय घाटा क्या होता है। ठीक है, तो बजटीय घाटे की बात करने वाले हैं कल के सेशन में। तो कल के सेशन में और फिर क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे budget से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो बैच को आप मिस मत करिए, बैच आप डेली लीजिए। ठीक है, रिकॉर्डेड वीडियोज को देखिए, वहां से अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन आता है तो पूछिए, तभी आपकी तैयारी मुकम्मल हो पाएगी। क्योंकि जीएस जो है वो आपको अलग-अलग सब्जेक्ट से आने वाला क्वेश्चंस है, तो सभी सब्जेक्ट पे आपकी पकड़ रहेगी, तभी आप अच्छे से सफल हो पाएंगे। ठीक है जी, नहीं कोई नहीं, कोई नहीं, तो आप रिकॉर्डेड वीडियो देख के हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है, तो कल हम बजटीय घाटे की बात करेंगे। मिलते हैं कल के सेशन में, अपना ख्याल रखें। कोई भी क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं। ठीक है, पूजा आपका कोई क्वेश्चन? चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नए टॉपिक के साथ। नए टॉपिक क्या, बजटीय घाटे की बात करेंगे उसमें। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।